अब हम पढ़ने जा रहे हैं income method for calculation of GDP. Income method मतलब कि आमदनी का मेथड क्या है। आमदनी तो आपको पता ही है, बड़ा इजी है। हमारे यहाँ फैक्टर सर्विसेज है। फैक्टर सर्विसेज है कि लैंड है, तो लैंड के बदले में जो हाउस होल्ड लैंड दे रहा है, हाउस होल्ड क्या कर रहा है, दे रहा है लैंड। तो लैंड दे रहा है हाउस होल्ड, तो इसके बदले में क्या मिलेगा इसको, रेंट मिलेगा, लैंड से रेंट। इसके अलावा क्या है उसके पास, कैपिटल देता है हाउस होल्ड, हाउस होल्ड ही कैपिटल लगाता है। अगर घर में सेविंग होगा तभी तो कैपिटल बनेगा। तो कैपिटल है, तो कैपिटल रहेगा तो इन्वेस्टमेंट भी करता है। तो कैपिटल पर इसको क्या चाहिए हाउस होल्ड को, इंटरेस्ट चाहिए। बीच में डेफिनेटली बैंक आ जाता है, क्योंकि हाउस होल्ड बैंक में देता है और बैंक के थ्रू कैपिटल आ रहा है। आजकल तो सिचुएशन ही हो गया। तो हमारा बैंकिंग का कंसेप्ट आ जाता है जब हमारा सेविंग का कंसेप्ट आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या है, लेबर है। लेबर है तो उसको वेजेज मिलेगा। और सबसे बड़ा काम तो हाउस होल्ड एक करता है, खुद अपने आप को तैयार करता है, वो इंटरप्रीनर बनेगा, वो इंटरप्राइज स्टार्ट करेगा और इस कंडीशन में वो प्रॉफिट मिलता है उसको, इंटरप्राइज इंटरप्रीनर बनता है हाउस होल्ड और इसको मिल जाता है प्रॉफिट। तो ये चार फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को अगर हम जोड़ दें, interest, rate, wages and profit, ये चारों को अगर हम जोड़ देते हैं तो ये भी जीडीपी हो जाएगा। तो जीडीपी बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट हो गया कि हम एक्सपेंडिचर मेथड से जाएं, चाहे इनकम मेथड से जाएं, चाहे वैल्यू एडिशन मेथड से जाएं, हमें मिलना तो वही जीडीपी ही है। तो इसका अब, अब हमारे एक नया टर्म हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि जीडीपी में ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, डोमेस्टिक और नेशनल टेरिटरी में क्या अंतर है, ये हम आगे पढ़ेंगे।